सब्सक्राइब कीजिए हमारे और आपके चैनल Techno Rohit को सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके और साथ में ही बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि मैं कभी भी कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप लोग उस वीडियो को इजीली देख पाएंगे। आज हम लोग रिव्यू करेंगे yu yureka black को। तो आप लोगों को पता ही है कि ये फ़ोन को आज लॉन्च कर दिया गया है, तो मैं आज इसी के बारे में आप लोगों को बताऊंगा और बताऊंगा कि हमें yu yureka black में क्या क्या फीचर देखने को मिलेगा। तो देखते हैं कि ये फ़ोन Redmi 4 को टक्कर दे सकता है कि नहीं। तो देखते हैं कि इस फ़ोन में हमें और क्या क्या फीचर देखने को मिल सकता है। तो चलिए मैं एक ही करके आप लोगों को इसकी पूरी डिटेल आपको मैं बता देता हूँ। तो इसमें आपको मिलेगा फाइव इंच का डिस्प्ले, ये एक फुल एच डी डिस्प्ले होगा। इसमें आपको two point five D curve glass के साथ डिस्प्ले आने वाला है। इसमें आपको गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन देखने को मिलेगा। इसकी रेजोल्यूशन की बात करें तो उन्नीस सौ बीस इंटू एक हज़ार अस्सी रेजोल्यूशन के साथ ये डिस्प्ले आने वाला है। तो अगर हम लोग इस फ़ोन की प्रोसेसर की बात करें तो इसमें आपको मिलेगा वन पॉइंट फोर जी का ऑक्टा कोर का क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन फोर थर्टी नाइन का प्रोसेसर। जी हाँ, फोर थर्टी नाइन का प्रोसेसर देखने को मिलेगा। स्नैपड्रैगन फोर थर्टी नाइन का प्रोसेसर आपको देखने को मिलेगा इस फ़ोन में। एंड्रॉइड की बात करें तो फाइव जीरो फाइव के साथ ये आने वाला है। अगर इसकी रैम क्वालिटी की बात करें तो इसमें आपको मिलेगा फोर जी बी का रैम और थर्टी टू जी बी की इसमें आपको इंटरनल मेमोरी देखने को मिलेगी, जिसको आप एक्सप्लेन कर पाइएगा एक सौ अट्ठाईस जी बी तक। अगर कैमरा क्वालिटी की बात करें तो इसमें आपको मिलेगा तेरह एम पी की रियर कैमरा। अगर सेंसर की बात करें तो सोनी का I am x sensor आपको दिया जाएगा। एच की बात करें तो टू पॉइंट जीरो एच के साथ कैमरा आने वाला है। अगर फ्रंट फेसिंग कैमरा की बात करें तो इसमें आपको फ्रंट में एट एम पी का फ्रंट फेसिंग कैमरा देखने को मिलेगा। तीन हज़ार एम एच की इसमें आपको बैटरी दी गई है और इसमें आपको अगर फ़ोन की वेट की बात करें तो एक सौ बयालीस ग्राम इस फ़ोन का वेट है। तो काफ़ी अच्छा फ़ोन है। अगर इस फ़ोन की ओ एस की बात करें तो इसमें आपको सिक्स पॉइंट जीरो मार्शमेलो दिया जा रहा है। सेवन पॉइंट जीरो का अपडेट अभी तक इस फ़ोन में नहीं आया है। तो देखते हैं कि कब तक इस फ़ोन में सेवन पॉइंट जीरो का अपडेट आता है आता है कि नहीं, कोई गारंटी नहीं है और कोई ऑफिशियली जानकारी भी नहीं दी है कि कब तक आएगा या फिर नहीं आएगा, तो आप वेट ना करें तो ही अच्छा है। तो अगर मैं बात करूँ इस फ़ोन को, उस फ़ोन की प्राइस की, तो इस फ़ोन की प्राइस रखी गई है आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीज़। तो क्या आप ये फ़ोन लेना सोच रहे हैं? तो अगर मैं सजेस्ट करूँगा तो आप ये फ़ोन Redmi 4 से थोड़ा बेहतर है। अगर आपको Redmi के अगर फ़ोर लेते हैं आठ हज़ार नौ सौ वाला जो थ्री जी बी रैम वाला है तो उसकी प्राइस लगभग आपको नौ हज़ार रुपीज़ होती है। तो ये भी फ़ोन आपको नौ हज़ार में मिलती है। इसमें आपको फोर जी बी का रैम मिलेगा, लेकिन आपको उसमें थ्री जी बी का रैम मिलेगा। तो ये फ़ोन ओवरऑल काफ़ी अच्छा है, आप ये फ़ोन ले सकते हैं। मुझे ये फ़ोन पर्सनली बहुत पसंद आया है। ऐसे कोई ये बात नहीं कि ये फ़ोन आप नहीं ले सकते। कैमरा भी अच्छी क्वालिटी का दिया गया है, मेमोरी भी अच्छी क्वालिटी का दी गई है। Two point five D curve glass का डिस्प्ले आने वाला है। तीन हज़ार एम एच की इसमें आपको बैटरी दी जा रही है और फाइव इंच का इसमें आपको फुल एच आपको फाइव इंच का फुल एच डी डिस्प्ले देखने को मिलेगा, जो कि two point five D curve glass के साथ आने वाला है। तो काफ़ी अच्छा फ़ोन है ओवरऑल, काफ़ी अच्छे प्राइस के हिसाब से ये फ़ोन बेस्ट होगा। आप रेडमी ये आपको फ्लिपकार्ट में एक्सक्लूसिव मिल जाएगा, तो आप फ्लिपकार्ट में जाके ये फ़ोन ले सकते हैं। अगर प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस है आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीज़।
तो अगर मैं ये फ़ोन Redmi 4 से कंपेयर करूँ तो दोनों ही फ़ोन लगभग सेम ही है, बट अगर आप लेना चाहते हैं तो ये भी फ़ोन ले सकते हैं, बहुत अच्छा फ़ोन है, एक budget killer phone हो सकता है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगी, तो प्लीज़ इस वीडियो को भी लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। और अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन हो तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसका आंसर जरूर दूंगा। और अगर आपको कोई भी और वीडियो भी चाहिए तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसके बारे में आप लोगों को वीडियो बना के ज़रूर दूंगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगी, तो प्लीज़ इस वीडियो को भी ज़रूर लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ही डेली इसी तरह से टेक वीडियोस लाता रहता हूँ और आप लोगों को अपडेट करता रहता हूँ। Thank you for watching this video, please hit the subscribe button for more videos. Thank you.